Hello dear students, welcome again to my YouTube channel. Dear students, आज की video RBSE board class twelfth drawing के स्टूडेंट्स के लिए रहने वाली है। जैसे कि स्टूडेंट्स आप सबको पता है आपका Annual Exam मार्च महीने में शुरू होने जा रहा है और उसी एग्ज़ाम को ध्यान में रखते हुए रेगुलर मैं मेरे चैनल पे मॉडल पेपर से संबंधित वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ। आपने उन सभी वीडियोस को बहुत ज़्यादा प्यार दिया है, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो को भी आप बहुत ज़्यादा प्यार दोगे। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर आपको ये वीडियो भी अच्छी लगे तो आप लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर्स कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पे नए हो, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही इसी तरह की और वीडियोस प्राप्त करने के लिए पास में जो घंटे का निशान है उसे भी दबा दीजिएगा ताकि नई वीडियो अपलोड करते ही उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए। तो चलिए स्टूडेंट्स, जो चित्रकला का ये जो मॉडल पेपर है उसके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। बाकी प्रश्न आपके सामने रखता हूं। तो पहला प्रश्न है चित्रकला का, जो कि आपकी वार्षिक परीक्षा चौबीस नंबर की होने वाली है। ये आपको पूरा पहले मैं बता चुका हूं बहुत सारी वीडियोस के अंदर, और साथ ही पौने तीन घंटे आपको पेपर करने के लिए मिलने वाला है। सबसे पहला प्रश्न है, राजस्थान का वर्ण माइकल एंजिलो है। राजस्थान का वर्ण माइकल एंजिलो कौन है? तो इसका सही जवाब होगा स्टूडेंट्स ए। सही जवाब क्या होगा? ए आ जाएगा इसके अंदर। दूसरा है, जहांगीर कालीन प्रमुख चित्रकार था। तो जहांगीर कालीन जो प्रमुख चित्रकार थे वो मनोहर भी था, उस्ताद मंसूर भी था, आकारिजा भी था। तो सही जवाब क्या होगा? द होगा। तो सही जवाब इसका क्या होगा? प्रश्न नंबर दो का द होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। बंगाल शैली का विकास हुआ। बंगाल शैली का विकास स्टूडेंट्स अठारह सौ पचानवे से उन्नीस सौ बीस ईस्वी के मध्य हुआ। तो इसका जवाब क्या हो जाएगा? ब हो जाएगा। अगला है, अमृता शेरगिल ने किस चित्र पर स्वर्ण पदक प्राप्त किया? तो इसका सही जवाब स्टूडेंट्स होगा ऑप्शन नंबर ब, भारतीय लड़कियां। इस चित्र पे उन्होंने क्या किया? अमृता शेरगिल ने स्वर्ण पदक प्राप्त किया। अगला है, कांगड़ा की स्त्री नामक चित्र का निर्माता है। तो इसका सही जवाब होगा भावेश चंद्र सान्याल। इसका सही जवाब क्या होगा? भावेश चंद्र सान्याल। तो इसका जवाब क्या हो गया? ए हो गया स्टूडेंट्स। अब आगे बढ़ते हैं, बेंद्रे ने स्वर्ण पदक कब प्राप्त किया? तो बेंद्रे ने जो स्वर्ण पदक प्राप्त किया था वो स्टूडेंट्स उन्नीस सौ इकतालीस में प्राप्त किया। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। उसके बाद नटराज मूर्ति शिल्प निर्मित है। नटराज मूर्ति वो किससे बनी हुई है? वो कांस्य धातु से बनी हुई है। सही जवाब क्या हो जाएगा? ब हो जाएगा। अगला देखिए, संथाल परिवार किस मूर्ति की रचना है? संथाल परिवार है वो राम किंकर बेज, मूर्तिकार की रचना है। तो इसमें सही जवाब क्या हो जाएगा? ब हो जाएगा। तो इस तरह से यह आठ प्रश्न अपन ने ये जो ऑब्जेक्टिव टाइप थे उसको सॉल्व किया। अब देखिए स्टूडेंट्स, अगले क्वेश्चन आपके सामने एक एक पंक्ति में उत्तर देना है आपको। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मुगल शैली के जन्मदाता किस शैली को माना जाता है? जगत सिंह के समय का युगल किस चित्र कौन सा है? कांगड़ा पात्र चित्रण में महत्वपूर्ण क्या है? बंगाल शैली में किन रंगों का अधिक प्रयोग हुआ है? तीर्थम को और किस नाम से जाना जाता है? संयम के नाम से जाना जाता है। ये पहले सोरियम के नाम से जाना जाता है, ये मैं पहले ही बता चुका हूँ। किराडू किस नाम से प्रसिद्ध है? एलिफेंटा कहाँ स्थित है? बहुत शानदार प्रश्न है। रिक्त स्थान की पूर्ति वाले प्रश्न भी देखिए तीन है। जगदीश मंदिर कहाँ स्थित है? हिम्मत शाह का जन्म किस स्थान पे हुआ? इस तरह के प्रश्न है। खंड ब भी देखिए आपके सामने बहुत शानदार प्रश्न है। खंड ब में भी आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसी तरह की और वीडियो चाहिए तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स के अंदर टाइप कीजिए। तो स्टूडेंट्स आप देख सकते हो खंड द भी आपके सामने रख रहा हूँ बड़े प्रश्न। तो इस तरह से स्टूडेंट्स ये और रह गया, और भी आपको यानी कि ये चाहिए, देखिए मेरे पास मॉडल पेपर है, इनके भी मैं आपको बता दूंगा। तो स्टूडेंट्स वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you very much.